क्या आप Furia के बारे में जानते हैं? फर्स्ट सेंचुरी की एक लीजेंडरी female gladiator. उसकी खूबसूरती देखते ही बनती थी। आंखों की चमक कोई देखे तो उसमें खो ही जाए। Furia के लिए खून बहाना रोज का ही काम था। उसके लिए हत्या करना उसकी दिनचर्या का एक हिस्सा था। Furia की ट्रेनिंग एक gladiator स्कूल में हुई थी। एरिना में लड़ाई जीतने के बाद Furia के चेहरे की चमक और ज्यादा बढ़ जाया करती थी। इस महिला gladiator के सामने ताकतवर और बलशाली पुरुष gladiator भी अपनी जान से हाथ धो बैठते थे। rome के युद्ध के बाद उसको वार कैदी के रूप में बंदी बना लिया था और गुलामों की तरह रखा गया। वहां ज्यादातर गुलाम खूंखार और बेरहम थे और रहम का तो उनमें नामो निशान तक नहीं था। इन सब के बावजूद Furia को देखकर उन सभी की रूह कांप जाया करती थी। इतिहास में Furia का नाम बहुत गहराई से खोजने पर ही मिलता है।